मेरे दोस्त, आज शुरू करते हैं भारत में कृषि से संबंधित जितने भी प्रश्न और जो भी संस्थान बना है, संस्थान बना है उसके बारे में थोड़े से स्पीड के चलते हैं, क्योंकि ये vvi प्रश्न है मेरे दोस्त, आप खुद देख सकते हैं, आप थोड़ आप खुद समझदार हैं, खुद समझ सकते हैं कि ये क्वेश्चन बनता है कि नहीं। तो चलिए फटाफट ख़त्म करने की कोशिश करते हैं ना। चलिए थोड़े से जूम कर देता हूँ, चलिएगा देखिएगा आगे। इसके बाद एमसीक्यू इसका है कृषि विज्ञान का, बहुत सारा क्वेश्चन है, 200 क्वेश्चन है, जो कि आपको मॉक टेस्ट के रूप में मैं करवा दूंगा, टेंशन ना लेंगे, कल कल करवा दूंगा, नहीं तो वीकली के बाद मंडे से करवा दूंगा, लेकिन करवा दूंगा, लेकिन आप लोग देखिएगा तब। भारतीय कृषि जो है अनुसंधान संस्थान अगर पूछे आपसे कृषि से संबंधित तो आप बताइएगा नई दिल्ली, ठीक है। अगर भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान अगर बोले तो नई दिल्ली बताइएगा। अगर भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद भी अगर बोले तो आप याद रखिएगा नई दिल्ली में। याद रखिएगा अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, परिषद नई दिल्ली, याद रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से थोड़ा सा चेंज हो जाता है, दो ही चीज़ अभी तक नई दिल्ली में क्या देखे आप, अनुसंधान और परिषद नई दिल्ली में है कृषि से संबंधित, ठीक है। आगे सवाल है कि भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान अगर आपसे पूछे, सर्वेक्षण संस्थान की अगर बात करें तो कोलकाता, ठीक है। अगर आपसे पूछे भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान अगर आपसे पूछे तो कोलकाता को टिक लगा के आइएगा। क्या पूछेगा, सर्वेक्षण संस्थान किससे, तो वनस्पति से संबंधित। तो भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान अगर पूछे तो कोलकाता को टिक लगा के आइएगा, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद चलते हैं, उसके बाद है कि वनस्पति से तो संबंधित है ही, लेकिन शोध संस्थान कहाँ है। देखिए सर्वेक्षण अगर पूछता तो कोलकाता आप सही लगाए थे, लेकिन यहाँ पे देखिए चेंज हो गया मेरे दोस्त। भारतीय वनस्पति शोध संस्थान अगर पूछते तो लखनऊ कर दीजिएगा। कहाँ, लखनऊ, यूपी में। अगर सर्वेक्षण की बात करेगा, जैसे ही सर्वेक्षण की बात होगी वो कोलकाता लगा दीजिएगा, और जैसे ही वनस्पति शोध की बात होगी, शोध संस्थान की बात होगी तो लखनऊ लगा दीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब चलते हैं, देख लिए आप, रिपीट करवा देता हूँ। जैसे देखिए अनु कृषि अनुसंधान संस्था नई दिल्ली, परिषद नई दिल्ली, किससे, तो कृषि से, ठीक है। वनस्पति सर्वेक्षण कोलकाता, ठीक है। अब वनस्पति शोध संस्थान लखनऊ, याद हो गया। चलिए ये रिपीट होते जाएगा क्योंकि आपको याद हो जाना चाहिए। अब सवाल उठता है, देखिए आगे सवाल क्या है कि लाह शोध संस्थान, अगर भारतीय लाह शोध संस्थान अगर आपसे पूछे तो रांची, नाम कु, याद रखिएगा नामकुम जगह है, याद रखिएगा नामकुम। तो याद रखिए नामकुम जगह पे जो कि रांची में पड़ता है, याद रखिएगा वहाँ क्या है, तो भारतीय लाह शोध संस्थान है, याद रखिएगा। चलिए इसे हम मैं मानता हूँ कि ये नहीं पूछेगा, ठीक है, लेकिन ये बहुत ही पूछेगा भारतीय गन्ना शोध संस्थान, ये पूछ चुका भी है मेरे दोस्त। तो गन्ना की अगर बात करेगा, गन्ना शोध संस्थान की अगर बात करेगा तो लखनऊ बताइएगा। क्या बताइएगा, लखनऊ बताइएगा, गन्ना शोध संस्थान, ठीक है। आगे अब चलते हैं भारतीय शर्करा।
तकनीकी संस्थान, अगर भारतीय शर्करा मतलब चीनी का अगर पूछे, तकनीकी संस्थान की अगर बात करें शर्करा का, तो यह देखिएगा कानपुर। क्या बोलेगा? कानपुर। इसे चीनी के रूप में भी हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। तो तकनीकी संस्थान अगर बोलेगा तो कानपुर को याद रखिएगा, और गन्ना शोध की अगर बात करेगा तो लखनऊ को याद करिएगा, याद रखेंगे, क्योंकि गन्ना से और भी आने वाले हैं, उस इसलिए मैंने बताया कि शोध याद रखिएगा और तकनीकी याद रखिएगा कानपुर के लिए, शर्करा के लिए, चीनी के लिए याद रखिएगा। आगे सवाल आपका बनेगा, देखिए भारतीय कृषि सांख्यिकी संस्थान, अब देखिए शोध जो था मतलब कृषि अनुसंधान जो था नई दिल्ली, परिषद भी था नई दिल्ली, लेकिन अब आ गया कृषि सांख्यिकी संस्थान। अब सांख्यिकी संस्थान जो है कृषि से जो संबंधित है, भारतीय कृषि सांख्यिकी संस्थान, वो भी आपका नई दिल्ली में ही है, याद रखिएगा। तो सांख्यिकी संस्थान अनुसंधान अनुसंधान जो है आपका नई दिल्ली में है। परिषद भी अगर कृषि से पूछे तो आपको नई दिल्ली लगाना, कृषि से अधिकतर आप नई दिल्ली लगा के आइएगा। आओ चलते हैं नई दिल्ली में और क्या है भाई, जरा जानते हैं। आगे सवाल है कि भारतीय किसान उर्वरक कोऑपरेटिव जो है इफो, बताइएगा कहाँ है, तो नई दिल्ली में। और ये आपका क्वेश्चन मैं याद दिला दूं, ये क्वेश्चन आप अगर खान सर का प्रैक्टिस सेट लगता है इलेवन, इलेवन दिए होंगे तो इफो, इफो की बात करता है, तो याद रखिएगा इफो की बात करता है तो नई दिल्ली। तो इफो को क्या हुआ था ना, इफो ऐसे था, इफो, ठीक है, इफो। अब इसी को इफो कर दिया है इफको, ठीक है, क्या कर दिया, इफको। तो इफको याद रखिएगा नई दिल्ली, ठीक है। अगर आपसे पूछेगा, अगर पूछेगा भारतीय किसान उर्वरक, उर्वरक मतलब खाद कोऑपरेटिव जो है उसकी संस्थान जो है अनुसंधान कहाँ है, तो नई दिल्ली में है, बस याद रखिएगा, ठीक है। किसान कृषि, कृषि कहाँ भाई, तो कृषि जब दिल्ली में सारा है, संस्थान खुला हुआ है, परिषद खुला हुआ है, सांख्यिकी है कृषि से संबंधित, तो किसान भी कहाँ जाएगा, वहीं नहीं जाएगा, खाद कहाँ मिलेगा, दिल्ली में ही मिलेगा। तो याद रखिएगा कोऑपरेटिव कहाँ है, तो नई दिल्ली में, ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। कैसा लग रहा है ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। आगे सवाल है कि भारतीय जूट निगम, अगर भारतीय जूट निगम की अगर बात करते हैं मेरे दोस्त, आप स्पीड करके वीडियो देखेंगे, ठीक है। भारतीय जूट निगम की अगर बात करते हैं तो जूट जो है आपको कोलकाता में मिलेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर आप देख रहे हैं तो बंगाल की ओर से जूट ज़्यादा होता है, हैं, ठीक है। याद करने का तरीका मैं बता रहा हूँ। तो भारतीय जूट निगम जो है आपको कोलकाता में इसकी, इसकी अगर बात करते हैं, डेयरी की बात करते हैं, जस्ट मैंने बताया कि भारतीय डेयरी जो है, भारतीय डेयरी निगम की अगर बात करते हैं तो ये जो है आनंद में, आनंद मतलब गुजरात में है, ये एक शहर है, याद रखिएगा गुजरात का, किसका, तो गुजरात का एक शहर है आनंद। तो भारत डेयरी अगर निगम पूछे कि कहाँ संस्थान है भाई, तो आनंद में गुजरात में पड़ता है, याद रखिएगा आनंद शहर याद रखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे सवाल चलिए, अब बात करते हैं, देखिए भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान। तो दलहन की अगर बात करते हैं, अनुसंधान संस्थान की अगर बात करते हैं, तो याद रखिएगा ये है आपका कानपुर में, जो कि यूपी में पड़ता है। ठीक है, कहाँ पड़ता है? यूपी में पड़ता है, जो कि कानपुर में है। इसका संस्थान खुला हुआ है। किसका? तो दलहन अनुसंधान संस्थान खुला हुआ है। कहाँ? तो आपका कानपुर में खुला हुआ है। आगे सवाल बनता है कि भारतीय घास क्षेत्र, अरे भारतीय घास क्षेत्र एवं चार अनुसंधान केंद्र अगर पूछे आपसे तो याद रखिएगा झांसी में खुला हुआ है। अगर पूछेगा कि भारत, भारतीय जो घास का क्षेत्र होता है या एवं या, या याद कर सकते हैं एवं या और, ठीक है, चारा अनुसंधान, चारा जो गाय के लिए, चारा के लिए बात करते हैं, घास भी गाय के लिए होता है, तो याद रखिएगा भारतीय घास क्षेत्र एवं चारा अनुसंधान केंद्र अगर पूछे आपसे तो झांसी लगा दीजिएगा बिना सोचे। अब बताइए आपसे एक सवाल है, झांसी किस राज्य का हिस्सा है, बता सकते हैं तो बताइएगा, बहुत ही फेमस है, आप जानते हैं। आगे चलते हैं, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान, ठीक है, तो भारतीय अगर पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान अगर पूछे तो इज्जत नगर, कहाँ बोलिएगा? इज्जत नगर। तो अगर आपसे पूछे भारतीय क्षेत्र एवं चरगाह अनुसंधान केंद्र जो है कहाँ है, तो झांसी में है। अगर आप पूछे भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान जो है कहाँ है, तो इज्जत नगर में है, ये ध्यान रखिएगा। कहाँ है मेरे दोस्त? इज्जत नगर। अब इज्जत नगर कहाँ पड़ता है ये भी इंपॉर्टेंट है, है ना। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए घास क्षेत्र और चारा अनुसंधान केंद्र झांसी है, ठीक है। झांसी कहाँ है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ये तो आप जानते ही, पूछे हैं आपसे। लेकिन यहाँ पे देखिए पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान जो है, आप बता सकते हैं कि इज्जत नगर कहाँ है, तो इज्जत नगर में अनुसंधान पशु चिकित्सा अगर पूछे, अनुसंधान संस्थान अगर पूछे तो इज्जत नगर। अगर पशु का चारा की अगर बात करेगा तो झांसी याद रखेंगे। इज्जत नगर भी याद रखिएगा यूपी का एक हिस्सा है जो कि गोरखपुर के क्षेत्र में ये पड़ता है, ठीक है, इज्जत नगर ध्यान रखिएगा। चलेंगे आगे की ओर। आगे सवाल बनता है आपका, देखिए केंद्रीय राष्ट्रीय पादप संग्रहालय, ये क्वेश्चन पूछ चुका है, याद रखिएगा। तो राष्ट्र केंद्रीय राष्ट्रीय जो है पादप संग्रहालय जो है क्या है, कहाँ है, तो याद रखिएगा कोलकाता में पड़ता है। कोलकाता के कौन से जगह पे? शिवपुर, शिवपुर पे जगह पे पड़ता है। तो अगर आपसे पूछे राष्ट्रीय पादप संग्रहालय की बात करें, पादप संग्रहालय मतलब पौधे उधे की बात करता है, तो पादप संग्रहालय की अगर बात करें तो शिवपुर कोलकाता में पड़ता है, याद रखिएगा। अब देखिए ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा है, आलू शोध संस्थान, केंद्रीय आलू शोध की अगर बात करते हैं मेरे दोस्त, तो आलू याद रखिएगा आपका शिमला में, ये मैं पढ़ा भी चुका हूँ, है ना। तो आलू शोध संस्थान की अगर बात करें तो अपना शिमला को याद करिएगा, याद रखेंगे।
अब चलते हैं आगे, चलते हैं कि भाई अब आलू खाइएगा तो शिमला जाइएगा, है ना। अब बीमारी तो आलू खाने से होगा ही, तो आगे चलते हैं। आगे अब औषधि का उपाय तो भी चाहिए ना। तो अगर केंद्रीय औषधि शोध संस्थान की अगर बात करते हैं तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा? लखनऊ लौट के आना पड़ेगा यूपी में, ठीक है। तो याद रखिएगा यूपी में आपको आना पड़ेगा। तो केंद्रीय औषधि शोध संस्थान की अगर बात करें तो लखनऊ में है, याद रखिएगा, ठीक है। आलू शोध संस्थान पूछ जो है शोध संस्थान अगर पूछे तो याद रखिएगा शिमला में याद रखिएगा। और केंद्रीय औषधि की अगर बात करें तो लखनऊ में याद रखिएगा इसकी संस्था खुली हुई है। अब चलते हैं भाई, औषधि हो गई, सब कुछ हो गई, अब चलते हैं खाद्य की ओर चलते हैं। तो केंद्रीय खाद्य तकनीकी शोध, यहाँ देखिए तकनीकी शोध की अगर बात करते हैं, संस्था की अगर बात करते हैं तो अपना मैसूर को याद करेंगे। किसे याद करेंगे? मैसूर को याद करेंगे। और मैसूर तो फेमस है यार, आप बता सकते हैं मेरे दोस्त कहाँ है। तो केंद्रीय खाद्य तकनीकी शोध संस्थान की अगर बात करते हैं तो मैसूर को याद करेंगे। किसे याद करेंगे? तो मैसूर को याद करिएगा, याद रखेंगे। खाद्य तकनीकी शोध पूछे तभी लगाइएगा, मैसूर याद रखिएगा। आगे सवाल है कि केंद्रीय आम शोध संस्थान, और केंद्रीय आम शोध संस्थान की अगर बात करें तो अपना लखनऊ को याद करिएगा। औषधि का भी लखनऊ में याद करिएगा, आम के लिए भी लखनऊ को याद करिएगा, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि केंद्रीय औषधि, देखिए चेंज हो गया, केंद्रीय औषधि और सुगंधित पादप संस्थान भी अगर पूछे तो याद रखिएगा लखनऊ में। घुमाया है क्वेश्चन, देखिए यहाँ औषधि संस्थान खाली कर दिया लखनऊ, यहाँ लेकिन औषधि कर दिया, असुगंधित पादप जो है कर दिया। तो औषधि में सुगंध तो होते हैं ना कोई कोई भी, तो सुगंध है तभी तो लखनऊ है। तो याद रखिएगा केंद्रीय औषधि एवं सुगंधित पादप संस्थान भी लखनऊ में है, औषधि संस्थान भी। बस क्वेश्चन को थोड़ा सा लॉन्ग कर दिया। अब चलिए जूट के बारे में तो आप पढ़े थे मेरे दोस्त। अब जूट को देखिए, यहाँ पे देखिए केंद्रीय जूट तकनीकी शोध संस्थान भी कर दिया। अब देखिए वहाँ पे जूट निगम था जो कि कोलकाता में था, अब जूट तकनीकी शोध संस्थान भी है तो कोलकाता में ही है, याद रखिएगा। बस क्वेश्चन को समझते चलेंगे, रिपीट होगा क्वेश्चन, देखिएगा। आगे सवाल है केंद्रीय नारियल शोध, अब केरियर के, केंद्रीय नारियल शोध संस्थान जो है आप याद कर सकते हैं कोसरगोड में है। अब कोसरगोड जो है कहाँ है ये आप बता सकते हैं तो बताइएगा। तो याद रखिएगा केंद्रीय नारियल शोध संस्थान अगर बात करें तो कोसरगोड में है, याद रखेंगे। अगर आपको यहाँ पे देखिए तंबाकू शोध संस्थान की अगर बात करते हैं तो याद रखिएगा राजमुंद्री में है, ठीक है। तो तंबाकू की जैसी बात होगी तो राजमुंद्री को याद करिएगा। अगर पूछते कि नारियल शोध संस्थान की अगर बात करें तो याद रखिएगा कोसरगोड को है। तो चलिए इसके बारे में बता देता हूँ कि कहाँ कहाँ है ये, है ना। तो चलिए देखते हैं कहाँ है, कोसरगोड में है। और ये कहाँ पड़ता है तो केरल में।
केरल में, ठीक है। अगर आपसे पूछे तंबाकू शोध संस्थान कहाँ है मेरे दोस्त, तो राजमुंद्री। राजमुंद्री मतलब एपी मतलब आंध्र प्रदेश में, याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश नहीं आंध्र प्रदेश में, याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछे केंद्रीय तंबाकू शोध संस्थान की अगर बात करते हैं तो राजमुंद्री आंध्र प्रदेश को याद करेंगे, कोई दिक्कत नहीं मेरे दोस्त। आगे की ओर चलते हैं, आगे चलते हैं। आगे सवाल बनता है कि भाई चावल तो सब खाता है, बिहार, यूपी, झारखंड, बंगाल सब खाता है, तो बताइएगा केंद्रीय चावल शोध संस्थान की अगर बात करते हैं तो वो है हमारा कटक। और कटक कहाँ पड़ता है आप बताइएगा, क्या उड़ीसा में पड़ता है? आप सही जवाब दीजिएगा, ठीक है, उड़िया में पड़ता है या उड़ीसा में पड़ता है, बताइएगा, ठीक है। तो बताइए कि केंद्रीय चावल शोध संस्थान कहाँ है, तो कटक में है, याद रखिएगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, याद रखिएगा। अब चलते हैं आगे, सवाल बनता है, देखिए गन्ना के लिए बारे, बारे में बताया था मैंने, बताया था ना, लेकिन अब यहाँ सवाल आया कि गन्ना प्रजनन संस्थान अगर पूछते, प्रजनन संस्थान अगर पूछते आपसे तो याद रखिएगा कोयम्बटूर। कोयम्बटूर आप बता सकते हैं, कोयम्बटूर बहुत फेमस है। आप कमेंट बॉक्स में कटक और कोयम्बटूर के बारे में बताइएगा किस राज्य में पड़ता है। तो ये शाक भज्जी प्रजनन जो है बताइए कहाँ है, तो कुल्लू। कुल्लू कहाँ है? कुल्लू हिमाचल प्रदेश, एच एम याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में पड़ता है कुल्लू, है ना। तो केंद्रीय अगर शाक भाजी प्रजनन बात करें, शाक मतलब शाक सब्जी को याद करिएगा, ठीक है। तो शाक भाजी प्रजनन केंद्र की अगर बात करें तो याद रखिएगा कुल्लू को याद करिएगा, संस्था है ये कुल्लू में खुला है, याद रखिएगा, ठीक है। तो कुल्लू कहाँ पड़ता है? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे सवाल बनता है केंद्रीय शुष्क प्रदेश शोध संस्थान, शोध संस्थान अगर पूछे आपसे तो जोधपुर। जोधपुर कहाँ पड़ता है ये बताइएगा आप, तो जोधपुर राजस्थान में पड़ता है। तो अगर आपसे पूछ दे कि जोधपुर जो है बताइएगा वहाँ कौन सा संस्थान खुला हुआ है, तो याद रखिएगा वो बताइएगा शुष्क प्रदेश शोध संस्थान खुला हुआ है, ठीक है। आ जाइए केरल की ओर चलते हैं। केरल में तो क्यों केरल में बोले भाई, तो देखिए तिरुवनंतपुरम कहाँ है, केरल का हिस्सा है, याद रखिएगा। तो तिरुवनंतपुरम का राजधानी कहाँ है ये बताइएगा, आपसे एक सवाल है, सटीक सवाल बताइएगा। तो केंद्रीय कंदी कंदीय फसल अगर पूछे, शोध संस्थान अगर पूछे तो तिरुवन तिरुवनंतपुरम बताइएगा। तिरुवनंतपुरम भी बोलते हैं, तिरुवनंतपुरम भी बोलते हैं, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा अगर पूछे केंद्रीय कंदीय फसल शोध संस्थान की अगर बात करें तो तिरुवनंतपुरम बोलिएगा, ठीक है, जो कि आपको केरल में पड़ता है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं केंद्रीय गेहूं अनुसंधान शाला, याद रखिएगा। तो ये अगर पूसा बिहार में पड़ता है, कहाँ पड़ता है? पूसा बिहार में पड़ता है, याद रखिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मतलब अगर आ जाए, क्या आ जाए, साला, ठीक है, याद कर लीजिएगा। तो केंद्रीय अनु अनुसंधान याद रखिएगा, केंद्रीय गेहूं अनुसंधान शाला याद रखिएगा, ऐसे याद रख सकते हैं, याद करने का अपना तरीका है। तो याद रखिएगा वो है आपका पूसा, ठीक है, गलत अर्थ ना लगाएंगे, ठीक है, पूसा होगा, याद रखिएगा।
आगे चलते हैं, आगे सवाल आपका बनता है मेरे दोस्त कि देखिए केंद्रीय कृषि इंजीनियरिंग संस्थान, तो देखिए इंजीनियरिंग की बात करते हैं तो भोपाल को याद करते हैं, भोपाल मतलब एमपी मध्य प्रदेश, ठीक है, भोपाल की राजधानी मध्य प्रदेश है, है ना। तो याद रखिएगा केंद्रीय कृषि इंजीनियरिंग संस्थान अगर पूछे तो भोपाल बता दीजिएगा, ठीक है। अगर देखिए कृषि यहाँ पे परिषद होता, संस्थान, संसाधन होता या संस्था होता तो आपको नई दिल्ली लगा देते। यहाँ तक कि कृषि सांख्यिकीय संस्थान भी अगर होता तो नई दिल्ली लगाते, लेकिन यहाँ लग गया भाई इंजीनियरिंग संस्थान तो क्या लगा देंगे, भोपाल एमपी में पड़ता है, याद रखिएगा। तो अगर इंजीनियरिंग लग जाए कृषि में तो याद रखिएगा भोपाल को याद कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए इज्जत नगर की बात करते हैं तो एक इज्जत नगर को आप पढ़े, दूसरा इज्जत नगर को चलते पढ़ते हैं। तो केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान जो है इज्जत नगर यूपी में पड़ता है, यूपी में पड़ता है, इज्जत नगर होता है, याद रखिएगा। ये भी गोरखपुर के एक हिस्सा में पड़ता है, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान कहाँ है तो इज्जत नगर में पड़ता है, याद रखिएगा, खुला हुआ याद रखेंगे। अब चलिए भाई सारे पक्षी का तो भैंस का भी तो छोड़िएगा क्यों, तो केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान अगर पूछे तो याद रखिएगा हिसार में है, ठीक है। हिसार मतलब हरियाणा में, हिसार मतलब हरियाणा में, याद रखिएगा इससे हरियाणा, ठीक है। तो अगर पूछ दे कि केंद्रीय भैंस, केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान कहाँ है तो हिसार में आपको याद रखिएगा, ठीक है। कहाँ है मेरे दोस्त, तो यहाँ है, याद रखिएगा हरियाणा हिसार में पड़ता है, याद रखेंगे। अगर आपसे पूछते कि भैंस है तो बकरी का भी होना चाहिए ना, तो केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान अगर पूछे तो याद रखिएगा फरहा है, फरहा मखदुम है जो कि यूपी में पड़ता है, याद रखिएगा फरहा यूपी में पड़ता है। तो केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान अगर पूछे तो फरहा मखदूम पे पड़ता है जो कि यूपी के क्षेत्र में पड़ता है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं, अब बकरी तो भेड़ भी आना चाहिए क्योंकि ऊन प्राप्त करना है। तो अगर पूछे केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ है तो अंबिका नगर में है। और अंबिका नगर कहाँ है बताइएगा, तो आप जानते हैं अंबिका नगर जो है आपका एम एच महाराष्ट्र में पड़ता है, पड़ता है ना। अगर नहीं पड़ता तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, मुझे तो पता है कि अंबिका नगर जो है महाराष्ट्र में पड़ता है। तो केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान जो है कहाँ है तो अंबिका नगर में है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं, केंद्रीय खारा जल, याद रखिएगा केंद्रीय खारा जहाँ समुद्र होगा, है ना, समुद्र कहाँ है, बहुत जगह पे है। तो लेकिन अगर आपको खारा जल मत्स्य पालन की अगर बात करें तो अपना चेन्नई याद रखिएगा, चेन्नई को याद करेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा केंद्रीय खारा जल मत्स्य पालन संस्थान अगर बात करें, खारा जल वाला जो मछली होते हैं उसका, तो याद रखिएगा चेन्नई को याद करेंगे। किसे याद करेंगे तो चेन्नई को याद करेंगे, ये ध्यान रखिएगा।
आगे सवाल है कि केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्थान जो है कहाँ है? तो याद रखिएगा हैदराबाद में है। तो याद रखिएगा अगर पूछते केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान अगर बात करें तो हैदराबाद में। देखिए इंजीनियरिंग हैदराबाद में, अगर शुष्क भूमि अगर पूछते कृषि के लिए अनुसंधान संस्था तो हैदराबाद। हैदराबाद अब बताइए किसका हिस्सा है, ये बहुत ही पॉइंट नोट करने वाली बात है। बताइए हैदराबाद अब आंध्र प्रदेश का है कि तेलंगाना का हिस्सा है, ये ऐसा ही क्वेश्चन घुमाता है, बताइएगा। आगे चलेंगे, केंद्रीय बागवानी फसल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो याद रखिएगा कासरगोडा में। तो कासरगोडा का एक बार और चर्चा हो चुका है, दूसरी बार है जो कि आपको केरल में पड़ता है, ठीक है। तो कासरगोडा जैसे ही नाम आए तो केरल को याद करिएगा। अब क्यों भाई? क्योंकि बागानी फसल अनुसं-, अनुसंधान संस्था है इसलिए। आगे चलेंगे, केंद्रीय ताजा जल जो है जल मत्स्य पालन अगर पूछे तो भुवनेश्वर आप उड़ीसा को याद करिएगा, याद रखिएगा उड़ीसा को, ठीक है। तो अगर पूछ दे केंद्रीय ताजा जल मत्स्य पालन अगर पूछ दे तो याद रखिएगा भुवनेश्वर में है। समझे मेरे दोस्त, इतना अगर आप पढ़ लेते हैं या सुन लेते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट एक से दो क्वेश्चन क्लियर होगा। बिहार एसएससी हो या किसी भी क्षेत्र के लिए, ये आप खुद पढ़ के समझ सकते हैं कि या किसी भी क्षेत्र की अगर एसएससी की तैयारी करते हो या किसी भी क्षेत्र की अगर एग्जाम की तैयारी करते हो तो ये सब क्वेश्चन बहुत ही पॉइंट नोट करने वाली है, इंपॉर्टेंट है, vvi प्रश्न बनता है, आप खुद समझ सकते हैं। और मैं जो कुछ डाल रहा हूँ समझिए वही पॉइंट कंटेंट कर रहा हूँ, मतलब उसी कंटेंट को डाल रहा हूँ जो आपके लिए है, जो आपके एग्जाम में। क्योंकि देखिए इस पे आधारित मैंने मॉक टेस्ट भी तैयार कर चुका हूँ, जो कि मैं जल्द ही कल या संडे को, नहीं तो स्पेशली मंडे को महामैराथन के रूप में कर दूंगा। चलिएगा, तो देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है कि केंद्रीय सागरीय मत्स्य अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो कोची। कोची मतलब केरल में पड़ता है, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछेगा कि केंद्रीय सागरीय मत्स्य अनुसंधान केंद्र कहाँ है तो कोची में। चलेंगे फर्स्ट वन, देखिए ये पूछता है वन शोध संस्थान अगर पूछते आपसे vvi प्रश्न बनता है, ये बहुत बार प्रश्न पूछा है एसएससी में, तो याद रखिएगा देहरादून में पड़ता है, देहरादून उत्तराखंड, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछेगा देहरादून दिया तो देहरादून लिखेगा, नहीं तो उत्तराखंड बताइएगा, ठीक है। तो वन शोध संस्थान अगर पूछे आपसे तो याद रखिएगा देहरादून में पड़ता है, याद रखिएगा, ये याद रखेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, चलिए तो यहाँ पे देखिए आगे सवाल है कि फल शोध संस्थान, अगर फल शोध संस्थान संस, जो संस्थान की अगर बात करते हैं तो सबौर में, सबौर कहाँ पड़ता है ये आप बताइएगा। सबौर ऐसे आपको देखा जाए तो बिहार में पड़ता है, ठीक है। सबौर जो है आपको बिहार में पड़ता है, लेकिन सबौर इसका एक जगह और है जो कि आप बताइएगा कहाँ पड़ता है। तो याद रखिएगा ये सबौर बिहार का है, याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछे फल शोध संस्थान की अगर बात करें कहाँ है तो सबौर में, सबौर जो बिहार में पड़ता है, ठीक है, याद रखिएगा। अगर फसल की बात करें, वन की अगर बात किया तो कहाँ बताइएगा, देहरादून, याद रखेंगे। अगर फल की बात करेगा तो सबौर बताइएगा जो कि वर्तमान में बिहार में है, याद रखेंगे।
अब चलिए फिर वनस्पति की बात करते हैं, तो याद रखिएगा राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान, तो याद रखिएगा शोध संस्थान की अगर बात करेंगे तो लखनऊ को याद करेंगे, जो कि यूपी में पड़ता है, ये आप जानते हैं। आगे सवाल है कि राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान जो है करनाल, करनाल मतलब हरियाणा में पड़ता है, ये आप जानते हैं। जहाँ भैंस होगा वहाँ आपका करनाल में दूध भी होगा। तो याद रखिएगा भैंस कहाँ था, भैंस संस्थान अगर खुला था तो हिसार, हिसार मतलब हरियाणा में था। अब इसी तरह डेयरी अनुसंधान करनाल हरियाणा में है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, राष्ट्रीय सर, शर्करा अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तो कानपुर में, ये आप जानते हैं, रिपीट हो रहा है, मतलब चीनी वाला है ना। आगे चलेंगे, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा अलग आया, सूरतगढ़। सूरतगढ़ आपको लगे अगर सेंट्रल स्टेट फॉर्म अगर पूछे कि सूरतगढ़ कहाँ है तो आपको लगता होगा सूरत में है, है तो नहीं, यह है राजस्थान में। कहाँ है मेरे दोस्त? राजस्थान में, याद रखिएगा, यही कंफ्यूजन होता है, ध्यान रखिएगा। तो सेंट्रल स्टेट फॉर्म की अगर बात करेगा तो सूरत राजस्थान को याद करिएगा, याद रखेंगे। आगे सवाल बनता है कि राष्ट्रीय सोयाबीन, सोयाबीन अनुसंधान केंद्र, तो सोयाबीन सबसे ज़्यादा कहाँ मिलता है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश मतलब इंदौर में है। संस्थान कहाँ खुलेगा? मध्य प्रदेश में, तो इंदौर में, ऐसे याद कर सकते हैं। तो सोयाबीन अगर पूछेगा कि सोयाबीन की सबसे ज़्यादा खेती कौन करता है, तो हमारा मध्य प्रदेश करता है। मध्य प्रदेश करता है तो मध्य प्रदेश का कौन सा हिस्सा में? इंदौर में। इंदौर में क्या खुला है भाई? संस्था खुला है, अनुसंधान केंद्र खुल गया है, याद रखेंगे। ठीक है, कैसा लग रहा है ये वीडियो बताइएगा, आपको क्या लगता है ये vvi question बन सकता है कि नहीं बन सकता है, आप कमेंट करेंगे, क्योंकि मेरे अनुसार तो एकदम हंड्रेड परसेंट, क्योंकि मैंने बहुत एनालिसिस करने के बाद आपको ये क्वेश्चन लाने की हिम्मत किया मैंने, क्योंकि है इंपॉर्टेंट है, आप खुद देख के समझ सकते हैं। तो राष्ट्रीय सोरगम अनुसंधान केंद्र जो है बताइएगा कहाँ है, तो याद रखिएगा हैदराबाद में है, याद रखिएगा, याद रखिएगा हैदराबाद कौन सा हिस्सा में, मैंने एक सवाल किया था, आप बताइएगा कौन सा हिस्सा में है, एपी में है कि आपका टी में है, मतलब तेलंगाना के आंध्र प्रदेश में, बताइएगा। तो याद रखिएगा राष्ट्रीय सोरगम अनुसंधान केंद्र कहाँ है, हैदराबाद में, याद रखिएगा। राष्ट्रीय नारियल अनुसंधान केंद्र की अगर बात करें तो जूनागढ़। अब ये बताइए आपसे एक सवाल है कि जूनागढ़ कहाँ है, आप सर्च करके आप बताइएगा, तो बताइएगा जूनागढ़ कहाँ है। तो राष्ट्रीय नारियल अनुसंधान केंद्र जो है जूनागढ़ में है। आगे चलिएगा, आगे चलेंगे, राष्ट्रीय काजू अनुसंधान केंद्र पतरू, पतरू कहाँ है ये भी आप सर्च करके बताइएगा, नहीं तो मैं बाद में बता दूंगा। याद रखिएगा राष्ट्रीय याक अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो याद रखिएगा ढीरांग में है, याद रखिएगा। राष्ट्रीय उष्ट जो है उष्ट अनुसंधान कहाँ है, बीकानेर में। ये सब ज़्यादा नहीं है, चलिएगा चलेंगे आगे चलेंगे, ये सब ठीक है, बाद में नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगा, है ना। तो चलिएगा, ठीक है, ये सब एक तरह से, हाँ ये इंपॉर्टेंट है। देखिए कपास, याद रखिएगा कपास अनुसंधान संस्थान जो है मुंबई में है, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा। आनंद मतलब यूपी में है, ये आनंद जो है कहाँ है, गुजरात में है, याद रखिएगा। गुजरात का एक हिस्सा है, ग्रामीण प्रधान है, याद रखिएगा। बैकरपुर में जूट कृषि संस्थान अनुसंधान केंद्र है, चलेंगे, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही रखते हैं मेरे दोस्त, और vvi प्रश्न हो चुके हैं जितना होना चाहिए, पॉइंट नोट हो गया। आपको ये पीडीएफ आपको आज शाम में रात में मिल जाएगा, अगर वीडियो देख, देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे मैंने ये वीडियो शॉर्ट वीडियो में तैयार कर दिया था कि ये लाने वाला हूँ। इसका दो क्वेश्चन है, इस पे आधारित जो है मॉक टेस्ट है, जो कि जल्द आपको करवा दिया जाएगा, जल्द कल से परसों तक आपको स्पेशली संडे में भी हो सकता है करवा दिया जाए। चले गए, जय हिंद जय भारत मेरे दोस्त, बस आप तैयार रहें, मैं बिहार एसएससी निकालने का गारंटी देता हूँ। Bye bye, tata, take care मेरे दोस्त।